नमस्कार साथियों, आप लोगों का स्वागत है गजकेसी बायो क्लासेस में। और आज हम बायोलॉजी के नीट 2020 का बायोलॉजी का पेपर सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि एनसीईआरटी में कहाँ पर इसके आंसर दिए हुए हैं। पहला क्वेश्चन है which of the following is not an attribute of population. इसका सही आंसर है स्पीसीज इंटरेक्शन और ये एनसीईआरटी इंटर की एनसीईआरटी के पेज नंबर 227 पर आपको मिल जाएगा। The process of the growth, process of growth is maximum during log phase, इसका आंसर है पहला। और ये एनसीईआरटी वॉल्यूम 1 अर्थात 11वीं क्लास की इंटर एनसीईआरटी के पेज नंबर 243 पर मिलेगा। The root, roots that originate from the base of the stem are, तो इसका सही आंसर है पहला फाइब्रस रूट और ये आपको 11वीं क्लास की एनसीईआरटी की पेज नंबर 66 पर मिलेगा। Match the following disease with the causative organism and select the correct option. तो इसका सही आंसर है सेकंड और ये आपको एनसीईआरटी इंटर की एनसीईआरटी के पेज नंबर 146, 147, 149 पर मिल जाएगा। In which of the following technique the embryo are transfer to assist, assist that those females who can not conceive. तो इसका पहला आंसर सही है Z I F T and I U T और ये इंटर की एनसीईआरटी की पेज नंबर 64 पर मिलेगा। Identify the wrong statement with reference to gene I that controls A B O blood groups. तो इसका सही आंसर है तीसरा, when I A and I B are present together they express same type of sugar, और ये मिलेगा इंटर की एनसीईआरटी के पेज नंबर 77 पर। Choose the correct pair from the following. तो इसका सही आंसर है पहला, ligase join the two DNA molecule. तो लाइगेज ज्वाइन करता है डीएनए मॉलिक्यूल को, पॉली, पॉलीमरेज एक्सटेंड करता है, एम्पलीफाई करता है, रेप्लिकेट करता है, न्यूक्लियेसिस ब्रेक डाउन करते हैं, ब्रेक करते हैं फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड्स को, स्टैंड के भीतर जो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड होते हैं उनमें ब्रेक करते हैं। एक्सोन्यूक्लियस जो होते हैं वो स्पेसिफिक पोजीशन पर डीएनए के एंड्स पर कट करते हैं और ये मिलेगा हमें लाइगेज, ये सही लाइगेज ज्वाइन करता है डीएनए मॉलिक्यूल, ये हमें मिलेगा एनसीईआरटी की वॉल्यूम 2 में चैप्टर 6 पर, 6 में, इंटर की एनसीईआरटी के चैप्टर 6 में।
Select the correct matches, इसमें सही मैच करना है। इसका आंसर है तीसरा, sickle cell anaemia autosomal recessive traits और क्रोमोसोम नंबर 11 पर पाया जाता है इससे। तो और हीमोफीलिया पहला दिया हुआ हीमोफीलिया बाइलिंक्ड, जबकि ये एक्स लिंक्ड होता है इसलिए गलत है। फिनाइल कीटोन्यूरिया ऑटोसोमल डोमिनेटेड ट्रेट्स, ये डोमिनेट नहीं होता, रेसेसिव होता है, ऑटोसोमल रेसेसिव ट्रेट्स होते हैं। और थैलीसीमिया एक्स लिंक्ड लिखा हुआ है, जबकि थैलीसीमिया ऑटोसोमल रेसेसिव होते हैं, ठीक है। तो इसलिए सही आंसर हो गया इसका तीसरा, और ये हमें मिलेगा इंटर की एनसीईआरटी के पेज नंबर 19 और 90 और 91 पर। Match the following columns and select the correct option. Column first और कॉलम सेकंड दिए गए हैं, इसमें करेक्ट मैच मिलाने हैं। तो इसका आंसर, आंसर है सेकंड, और ये वॉल्यूम सेकंड आंसर है। पहले का होगा चौथा, दूसरे का होगा फर्स्ट, तीसरे का सी का होगा सेकंड और डी का होगा third. Volume number one NCERT का वॉल्यूम नंबर वन अर्थात इन ग्यारहवीं क्लास की एनसीईआरटी के पेज नंबर 53, 54 और 51 पर ये हमें मिल जाएगा। The infectious stage of Plasmodium that enters the human body is, तो इसमें इन्फेक्शियस स्टेज कौन सी होती है? तीसरी स्पोरोजोइट होती है, और ये हमें मिलेगा एनसीईआरटी के ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी के पेज नंबर एक सौ सैंतालीस तथा 148 पर। Identify the substances having glycosidic bond and peptide bond recessively in in their structure. इसका आंसर है सही चौथा, इन्यूलिन, इंसुलिन, ठीक है। कार्बोहाइ तो ये हमें कहाँ मिलेगा? नहीं दिया हुआ है। Carbohydrates and poly have glycosidic bond, protein have polypeptide bond, chitin and insulin, inulin, chitin और इन्यूलिन आर पॉलीसैकेराइड्स, ये दोनों पॉलीसैकेराइड होते हैं, काइटिन और इन्यूलिन पॉलीसैकेराइड होते हैं, इसलिए ठीक है। और ग्लिसरॉल इज सिंपल लिपिड होता है, कोलेस्ट्रॉल इज डिराइव्ड लिपिड होता है, और लेसिथिन कैसा होता है? फास्फोलिपिड होता है। टाई ट्रिप्सिन इंसुलिन आर पॉलीपेप्टाइड, ये दोनों पॉलीपेप्टाइड होते हैं, ट्रिप्सिन और इंसुलिन। तो इसमें पूछा था गया है कि पहला तो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड और दूसरे में पेप्टाइड बॉन्ड। तो पहला कार्बोहाइड्रेट वाला होना चाहिए, पॉलीसैकेराइड होना चाहिए, और दूसरा कैसा होना चाहिए? हाँ, पॉलीपेप्टाइड होना चाहिए। तो दूसरा वाला इंसुलिन पॉलीपेप्टाइड है और पहला इन्यूलिन ये कैसा है?
पॉलीसैकेराइड्स। तो फोर्थ आंसर इसका सही रहेगा, सही होगा। The plant parts which consist of the two generation one within the other, तो ये इसका आंसर जो होगा फोर्थ आंसर सही होगा, ए एंड डी। इसमें pollen grains inside the anther, anther के अंदर पोलन ग्रेन्स होता है। एंथर जो होता है वो प्रीवियस प्लांट का पार्ट है, और जबकि पोलन ग्रेन्स के क्या है कि नेक्स्ट, जो नेक्स्ट जनरेशन के प्लांट का पोर्शन पार्ट है। ऐसे ही डी में embryo sac inside the ovule, ovule जो होता है वो प्रीवियस प्लांट का होता है पार्ट, जबकि एम्ब्रियो सैक से नया प्लांट बनता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हैगा the products of reaction catalysis catalysed by nitrogenase in root nodules of leguminous plant is are. इसका सही आंसर है पहला अमोन, अमोनिया एलॉन। तो ये मिलेगा ग्यारहवीं क्लास की एनसीईआरटी के पेज नंबर 203 पर। अगला क्वेश्चन है identify the correct statement with regard to G one phase of interphase. तो इसका सही आंसर है तीसरा, cell is metabolically active, grows and but does not replicate its DNA. DNA में रेप्लिकेशन नहीं होता। डीएनए में रेप्लिकेशन कहाँ होता है? एस फेज में होता है केवल, इसलिए इस तीसरा आंसर इसका सही है। और ये मिलेगा हमें एनसीईआरटी ग्यारहवीं क्लास की एनसीईआरटी के पेज नंबर एक सौ तिरसठ पर। अगला क्वेश्चन है cuboidal epithelium with brush border of microvilli is found in. तो इसका सही आंसर क्या है? तीसरा, proximal convoluted tubules of nephron. और इसका ये हमें मिलेगा इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी की पेज नंबर 101 पर। Which of the following statement about inclusion body is incorrect? Incorrect पूछा है, तो इसमें सही आंसर होगा second, these are involve in ingestion of the food particles. The food particle के में इन्वॉल्व नहीं होती हैं, इनके फूड पार्टिकल इंजेक्शन में इन्वॉल्व नहीं होती हैं, इसलिए ये गलत हो गया। तो यही आंसर इसका सही होगा ऑप्शन। और ग्यारहवीं क्लास की एनसीईआरटी के पेज नंबर एक सौ उनतीस पर ये हमें मिल जाएगा। Which of the following, which is the important site of formation of glycoprotein and glycolipid in eukaryotic cells? तो ये हमें मिलेगा क्वेश्चन नंबर, इसका आंसर सही है ग्लाई गोल्जी बॉडी, और ये हमें ग्यारहवीं क्लास की एनसीईआरटी के पेज नंबर 143 पर, 134 पर मिल जाएगा। In gel electrophoresis separated DNA fragments can be visualised with the help of, तो इसका सही आंसर है second, ethidium bromide in UV ultraviolet radiation. और मिलेगा ये हमें कहाँ? एनसीईआरटी के volume number 2 page number 198, inter class की एनसीईआरटी की पेज नंबर नाइन वन नाइन्टी एट पर मिल जाएगा। Identify the wrong statement with reference to transport of ऑक्सीजन, ऑक्सीजन। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है तीसरा। और तीसरे में क्या लिखा है? Higher H ion concentration in alveoli famous favours alveoli favours the formation of oxy haemoglobin. तो इसका सही आंसर है तीसरा और हमें मिलेगा ये ग्यारहवीं क्लास की एन सी ई आर टी की पेज नंबर 274 पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है रे फ्लोरेट्स हैव, तो इसका सही आंसर इन्फीरियर ओवरी और ये हमें कहाँ मिलेगा? इलेवेंथ क्लास की एन सी ई आर टी की पेज नंबर 73 पर मिल जाएगा। नेक्स्ट है species specific palindromic sequence which is recognised by Eco R one is, तो ये हम इसका सही आंसर है पहला G A A T T C C D T A A G. तो ये हमें मिलेगा ट्वेल्थ क्लास की एन सी ई आर टी के पेज नंबर 196 और 197 पर। Identify the fall identify the wrong statement with regards to restriction enzyme. तो इसका सही आंसर है फोर। रॉन्ग स्टेटमेंट पूछा है तो फोर आंसर इसका सही है, क्योंकि पहले पहला दूसरा तीसरा एकदम सही आंसर है। Each restriction enzymes functions by inspecting the length of the DNA sequence, ये भी सही है। They cut the strand DNA at palindromic site, ये भी बिल्कुल सही है। They are useful in genetic engineering, ये भी बिल्कुल सही है। चौथा ऑप्शन दिया हुआ है sticky ends can be joined by using the DNA ligase, तो ये, ये ऑप्शन क्या है? रॉन्ग स्टेटमेंट है और इसका all options are correct but the four is not about restriction enzyme. ये रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का नहीं है बल्कि ये लाइगेज का स्टेटमेंट है, ठीक है। ऊपर वाले तीनों जो हैं वो रेस्ट्रिक्टिंग, रेस्ट्रिक्टिंग, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के स्टेटमेंट है और जबकि फोर्थ जो है वो सही है लेकिन वो लाइगेज के रेस्पेक्ट में सही है, लेकिन हमसे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के बारे में पूछा है इसलिए ये फोर्थ ऑप्शन रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के बारे में नहीं बता रहा है बल्कि लाइगेज के बारे में, डीएनए लाइगेज के बारे में बता रहा है, इसलिए ये रॉन्ग आंसर होगा। Which of the following is put into anaerobic sludge digester for further sewage treatment, तो इसका सही आंसर जो होगा वो फोर होगा, एक्टिवेटेड स्लग, और ये हमें मिलेगा इंटर क्लास की एनसीईआरटी के पेज नंबर एक वन एट्टी फोर पर। अगला क्वेश्चन है select the correct events that occur during inspiration, तो इसमें और जो सही आंसर है वो पहला है ए बी, इसमें ए और बी दोनों सही हैं, करेक्ट इवेंट्स हैं, और ये हमें कहाँ मिलेगा? ग्यारहवीं क्लास की एनसीईआरटी के पेज नंबर 270 और 271 पर मिल जाएगा।
If the head of cockroach is removed it may live for few days because, तो इसका सही आंसर है third, the head hold a small proportion of nervous system while the rest is situated along the ventral part of its body. तो the next the NCERT के, यह एनसीईआरटी के ग्यारहवीं क्लास की एनसीईआरटी के पेज नंबर 114 पर हमें मिलेगा। Which of the following statements are true for the phylum Chordata, इसका सही आंसर है फोर, जिसमें बी और सी लिखा हुआ है, मतलब बी और सी सही है। बी ऑन बी में क्या लिखा हुआ है, in Vertebrata notochord is presenting present during the embryonic period only. और डी लिखा हुआ Chordata is divided into three sub phyla Hemichordata, Tunicata और सेफेलोकॉर्डेटा। तो ये हमें मिलेगा ग्यारहवीं क्लास की एनसीईआरटी के पेज नंबर पचपन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है match the following, match the organism which with its use in biotechnology. तो ये हमें बायोटेक्निक के यूज़ के ये इसमें मैच कराने हैं और ये हमें सेकंड ऑप्शन इसका सही है। पहला, पहला मिलेगा फोर्थ से, बी दूसरा मिलेगा थर्ड से और सी मिलेगा फर्स्ट से और डी मिलेगा सेकंड से। और ये हमें मिलेगा इंटर क्लास की एनसीईआरटी के पेज नंबर 208, 209, 203, 200 और एक सौ चौरानवे पर मिल जाएगा। ऐसे ही match the following concerning essential elements and their functions in plants. तो इसका सही आंसर है थर्ड। थर्ड में ए का थर्ड से मिलेगा, बी का फोर्थ से मिलेगा, सी का सेकंड से मिलेगा और डी का फर्स्ट से मिलेगा। और ए मिलेगा ग्यारहवीं क्लास की एनसीईआरटी के पेज नंबर 197, 198 पर। नेक्स्ट है आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट. ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है इसमें, इसको आंसर है इसका थर्ड और ये मिलेगा हमें इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी के पेज नंबर 96 पर। अगला क्वेश्चन है match the following, following match कराने हैं। इसका आंसर है पहला, पहले का दूसरे से मिलेगा, दूसरा का सही है फोर्थ सही है, तीसरे सी का थर्ड सही है और डी का फर्स्ट सही है। तो इस तरह।